नमस्कार, मैं Dr Siddharth Jain, मैं गैस्ट्रो सर्जन indore में प्रैक्टिस करता हूँ। आजकल हम हर जगह सुनते आए हैं artificial intelligence, AI, deep fakes और ये सारी चीज़ें। सो, हमारी सर्जरी भी इससे अछूती नहीं है। robotic surgery एक बहुत ही प्रॉमिसिंग और अपकमिंग ब्रांच है। वैसे robotic surgery पिछले 15-20 साल से शुरू तो हो चुकी थी, लेकिन अब पिछले 5 से 6 सालों में robotic surgery बहुत तेज़ी से बढ़ती जा रही है। बहुत सारे सेंटर्स इंडिया में robotic surgery पे काम कर रहे हैं और इस समय इंडिया में अप्रॉक्सीमेटली 500 से 600 रोबोटिक सर्जन्स हैं जो ये काम कर रहे हैं। फॉर्चुनेटली मैं भी उनमें से एक हूँ और जिस जो जिन्होंने इसमें कुछ ट्रेनिंग ले रखी है। robotic surgery में एक बहुत कॉमन जो अवधारणा है, जो एक मिसकंसेप्शन है लोगों में, वो ये है कि robotic surgery करता है। अभी तक ये स्थिति नहीं आई है और होपफुली कुछ समय तक शायद ये स्थिति नहीं आएगी। तो robotic surgery का मतलब ये होता है कि एक सर्जन एक मशीन पे बैठा हुआ है और उस मशीन पे बैठ के या खड़े होके वो पूरी सर्जरी कर रहा है, बट जो एक मशीन है जो पेशेंट के साथ लगी हुई है, पेशेंट के पास में है, और सर्जन और मशीन के बीच में कुछ अंतर है, कुछ डिस्टेंस है। तो पेशेंट एक्चुअली पेशेंट डॉक्टर जो है वो पेशेंट पे ऑपरेटिंग टेबल पे ऑपरेट नहीं कर रहा है, वो कंसोल पे बैठा हुआ है और वो मूवमेंट्स अपने हाथों से मशीन लर्निंग के द्वारा रिफाइन करते हुए अपनी जो टेक्निक है उसको और फाइन करते हुए आप उतना एक्यूरेसी से, उतना कॉन्फिडेंस से और उतने ही डेक्स्ट्री से, मतलब आप जो नॉर्मली हम हमारा हाथ जो है उसके मूवमेंट्स काफ़ी सारे होते हैं। आपके उंगलियां मूव करती हैं, आपके रिस्ट मूव करती है, आपका एल्बो मूव करता है। जब हम Laparoscopic Surgery करते हैं, जो कि मतलब दूरबीन से जब ऑपरेशन करते हैं, तो हमारे इंस्ट्रूमेंट्स का मूवमेंट ऑफ डायरेक्ट, जो फ्रीडम ऑफ मूवमेंट है वो दो ही डायरेक्शन में होता है, या तो आप ऊपर नीचे कर सकते हैं या साइडवेज कर सकते हैं। लेकिन robotic surgery में आपके पास ये एडवांटेज होता है कि आपके इंस्ट्रूमेंट्स आपके ही हाथ की तरह अलग-अलग मूवमेंट्स कर सकते हैं। तो जो कॉम्प्लेक्स सर्जरीज होती हैं, जैसे कि आपकी ईसोफेगस की सर्जरी, अन्न नली की सर्जरी, आपकी हर्नियास की सर्जरी, आपका रेक्टम की सर्जरी, आपकी प्रोस्टेट की सर्जरी, जिसमें कि नॉर्मली Laparoscopic Surgery करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, उसमें robotic surgery एक रेवोल्यूशन लेके आ रहा है। और अगले चार से पाँच सालों में ये रेवोल्यूशन बहुत तेज़ी से बढ़ने वाला है। Robotic surgery में ज़्यादा से ज़्यादा सर्जन्स ट्रेन होंगे और robotic surgery सर्जन के लिए भी बहुत एडवांटेजेस है, क्योंकि आपका जो सर्जरी में दर्द होता है बॉडी में, जो अलग-अलग पोस्चर की वजह से आपके बैक में, आपके जॉइंट्स में प्रॉब्लम होती है, उसको आप अवॉइड कर सकते हैं। और पेशेंट की रिकवरी Laparoscopic Surgery से भी बेटर होने लगी है। So with that, with that thing and the very promising future ahead, नमस्कार।